इन ते प्रिंसप्पिल ओन विच एन ऑंपिकल फाइबर और तक एक्षर ट्रांस्बिशन और सिगल में यूजिव था है इसके अंदर के पोर्शन को यूज बोलते हैं और बाहर की कवरिंग को यूज और बोलते हैं कि इस क्लेडेंग को और के रिफ्रेक्टिव इंडेक्स को इस तरहीं किसे बनाया जाता है कि अंदर का क्योंकि लाइट तो अंदर जाएगी यहां से एंगल अफ इंसिदेंस टूवर्ट्स दी नॉर्मल क्योंकि यह तो एयर था यह मीडियम है और उसके बाद इसको हमेशा र दूड़ाय नाय है कैक यहाँ यह अंदर रेक्चिन अर्य हता रहएगा रेक्च को च सूऑ इस वर्कट रेक्स खुटू अर्य होता राह हैगा रेक्थ बादेक्स को तो इस को क्योंकि अन्सल्सनर इंसलें बेन्सलिक्स को तो यहाँ को अन्सलेंक दोर्द्समें स्टक By pinch ल जिसी कि मैंने बताया कि एक रिफेक्ट एक और अप्टिकल फाइबर के दो पार्ट ने लिए इनर पार्ट का रिफेक्टिव इंडेक्स जाधा होना जरूरी है तो कॉर का रिफेक्टिव इंडेक्स लैडिंग से जाधा ही होगा क्याओ Keepingने बताया होगा हुआ हुआ हुआ